हे गाइस, अगर आप भी लेना चाहते हो 2022 के अंदर एक बेस्ट पावरफुल कैमरा वाला स्मार्टफोन, तो इस वीडियो के अंदर हमने बेस्ट स्मार्टफोन को ऐड किया है, जो कि आपको बीस हज़ार से अंदर देखने को मिल जाता है, जो कि बेस्ट पावरफुल कैमरा वाला स्मार्टफोन है। एंड रियली गाइस, जितने भी मैंने स्मार्टफोन ऐड किया है और बिल्कुल new and latest flagship smartphone है। एंड इन सभी स्मार्टफोन में आपको देखने को मिल जाता है बिल्कुल एंटी लेवल वाला फीचर, जैसे कि आपको सिक्स जी बी से रैम से लेकर आपको एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाता है। एंड आपको एक गेमिंग चिपसेट देखने को मिल जाता है, जहां पर आप हाई लेवल में आप गेमिंग भी कर पाओगे। एंड साथ ही साथ आपको वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट देखने को मिल जाता है। एंड आपको एक लंबी बैटरी देखने को मिलती है, जिसके साथ साथ आपको पैंसठ वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट दे रखा है। एंड गाइस, जितने भी मैंने स्मार्टफोन बिल्कुल ऐड किया है, बिल्कुल न्यू एंड लेटेस्ट स्मार्टफोन है। एंड आपको अगर कोई भी स्मार्टफोन इस समय से आपको परचेस करना है तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना एंड पूरा देखना, तभी आप समझ पाओगे कि आपके लिए one of the best smartphone कौन सा है। सो गाइज, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट किए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को एक लाइक कर दो एंड मुझे मोटिवेट कर दो। तो चलिए दोस्तों, बिना देरी के हम आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। Realme 9 Pro बिल्कुल न्यू एंड लेटेस्ट स्मार्टफोन है। एंड गाइस, बिल्कुल रिसेंट में लॉन्च किया गया है इस स्मार्टफोन को। और गाइस, इस स्मार्टफोन का कैमरा और इसका फ्लैगशिप चिपसेट बहुत ही ज़्यादा खास है। गाइस, इस स्मार्टफोन की जो बिल्ड क्वालिटी मिलती है वो प्लास्टिक फ्रेम के साथ में आता है। तो सबसे पहले बात करते हैं इस स्मार्टफोन के डिस्प्ले के बारे में, तो 6.6 इंच का I P S L C D display दे रखा है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ के रिफ्रेश रेट के साथ में आता है। एंड स्मूथनेस है काफ़ी ज़्यादा डिस्प्ले में। जब भी आप इस स्मार्टफोन को चलाओगे, स्क्रॉल करोगे तो बहुत ही बेटर फील होगा। एंड गाइज, इस स्मार्टफोन का जो कैमरा है वो बैक पैनल में आपको तीन कैमरा दे रखा है, ट्रिपल कैमरा का सपोर्ट है। 64 मेगापिक्सल का मेन कैमरा, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंड 2 मेगापिक्सल का माइक्रो। तो तीनों कैमरे बहुत ही ज़्यादा अच्छे खासा काम करता है। एंड गाइज, आप सामने देख सकते हो इसकी क्वालिटी एंड यहाँ पर इसका मेंटेनेंस बहुत ही ज़्यादा तगड़ा दे रखा है। आप देख सकते हो कि जो क्वालिटी दे रखा है, ये देखो क्वालिटी क्या है। एंड गाइस, बिल्डिंग देखो सामने की, यहाँ पर एक एक डिटेल्स आप इसमें अच्छा खासा देख पाओगे। इसके साथ ही साथ वाइड एंगल कैमरा देखो। अगर बात करें हम इस स्मार्टफोन के माइक्रो कैमरे को लेकर, तो माइक्रो कैमरा भी बहुत ही अच्छा खासा है। एंड यहाँ देख सकते हो माइक्रो कैमरा के पिक्चर क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा खास है। इसके साथ ही साथ वाइड एंगल में नाइट मोड बहुत ही अच्छा खासा रिजल्ट देता है। इसके साथ ही साथ अगर बात करूँ सेल्फी कैमरे को लेकर, तो सोलह मेगा पिक्सल का सेल्फी कैमरा दे रखा है। एंड यहाँ पर आप देख सकते हो इसका रिजल्ट क्या है, एक एक पिक्चर की क्वालिटी बहुत ही अच्छा खासा दे रखा है। एंड यहाँ पर बहुत ही अच्छा खासा लुक है। एंड गाइस, अच्छे से मेंटेन किया हुआ है कैमरा।
एंड यहाँ पर अगर हम बात करें इस स्मार्टफोन में फुल एचडी में आप फ्रंट कैमरा से भी वीडियो रिकॉर्ड कर पाओगे। एंड गाइज बात करूँ इस स्मार्टफोन के प्रोसेसर के बारे में तो क्वालकॉम स्नैपड्रैगन का 695 का प्रोसेसर दे रखा है, 5G के साथ में आता है, 6 नैनोमीटर के चिपसेट पर आता है, तो काफ़ी ज़्यादा तगड़ा है इस स्मार्टफोन का चिपसेट एंड गेमिंग चिपसेट है। आप अच्छे से गेमिंग आप इस स्मार्टफोन रन कर पाओगे एंड आप PUBG, BGMI, Call of Duty आप अच्छे से रन कर पाओगे एंड आपको कोई भी फ्रेम ड्रॉप नहीं देखने को मिलता है। जब भी आप इस स्मार्टफोन गेमिंग करते हो तो एक नेक्स्ट लेवल पर आप गेमिंग कर पाओगे एंड हीटिंग इश्यूज भी नहीं है इस स्मार्टफोन के अंदर। एंड गाइज बात करूँ अब बैटरी को लेकर, पाँच हज़ार एम एच की बैटरी मिलती है एंड आपको तैंतीस वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट दे रखा है, तो दो दिन का बैटरी बैकअप देखने को मिलता है। एक घंटे में ये स्मार्टफोन फुल चार्ज हो जाता है। एंड गाइज बात करूँ इस स्मार्टफोन के अदर फीचर के बारे में तो U S B type C का सपोर्ट दे रखा है, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट मिलता है एंड थ्री पॉइंट फाइव एमएम का जैक भी दे रखा है। सो गाइज इस स्मार्टफोन की क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। एंड बात करूँ इस स्मार्टफोन के प्राइस के बारे में तो ये स्मार्टफोन आप परचेस कर सकते हो अट्ठारह हज़ार के प्राइस पर फ्लिपकार्ट से, सिक्स जी बी प्लस एक सौ अट्ठाईस जी बी वेरियंट वाला काफ़ी तगड़ा स्मार्टफोन है और रिसेंट में लॉन्च किया गया है। तो गाइज आपको ये स्मार्टफोन कैसा लगा अभी कमेंट करके बताओ। अभी हम बात करते हैं अगले स्मार्टफोन के बारे में। नेक्स्ट एंड अगला स्मार्टफोन है इन्फिनिक्स ज़ीरो फाइव जी, बिल्कुल न्यू एंड लेटेस्ट स्मार्टफोन है एंड दिस मंथ ही ये स्मार्टफोन फरवरी में लॉन्च हुआ है। एंड गाइज इस स्मार्टफोन का लुक देखो काफ़ी ज़्यादा तगड़ा है एंड सबसे बड़ी बात यहाँ पर इसमें जो है आपको तेरह बैंड फाइव जी नेटवर्क दे रखा है जो कि काफ़ी ज़्यादा तगड़ा है। एंड इन फ्यूचर आपको इंडिया में फाइव जी नेटवर्क आता है तो बिल्कुल आप सिक्योर हो जाते हैं इस स्मार्टफोन को परचेस करके। गाइज इस स्मार्टफोन की जो बिल्ड क्वालिटी है ना वो बिल्कुल प्लास्टिक फ्रेम के साथ में आता है। एंड डिस्प्ले की अगर हम बात करें तो आईपीएस का एलसीडी डिस्प्ले दे रखा है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ में आता है। एंड थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा आपको 500 निट्स की पीक ब्राइटनेस, थोड़ा सा कम आपको ब्राइटनेस देखने को मिलता है। इसके साथ ही साथ अगर बात करूँ कैमरा को लेकर, बैक पैनल में जो है तीन कैमरा दे रखे हैं, 48 मेगापिक्सल का मेन कैमरा, 13 मेगापिक्सल का टेलीफोटो लेंस एंड 2 मेगापिक्सल का आपको मैक्रो। यहाँ पर आपको तीनों camera one of the best picture की क्वालिटी मिलता है एंड आप फोर के वीडियो रिकॉर्ड कर पाओगे थर्टी एफ पी एस तक। आपके सामने जो रिजल्ट है ये फोर के वीडियो है एंड यहाँ पर थर्टी एफ पी एस में ये वीडियो रिकॉर्ड किया गया है। इसके साथ ही साथ इसमें जो फोटोग्राफी का लेवल है वो बहुत ही ज़्यादा तगड़ा है। एंड गाइस इस स्मार्टफोन में आप देखो बिल्डिंग्स देखो, आप इसके साथ ही साथ इसमें जो है एक एक विंडो देखो, आपको एक एक क्लियरिटी देखने को मिलेगा। इसके साथ ही साथ इसमें देखो आप इसका सेल्फी कैमरा जो कि आपको 16 मेगापिक्सल दे रखा है एंड 16 मेगापिक्सल का जो सेल्फी कैमरा है वो काफ़ी अच्छा खासा जो है डिटेल्स देता है एंड ट्रू पिक्चर की क्वालिटी देखने को मिलता है। जी हाँ दोस्तों, थोड़ा सा रंग जो है इसका वाइट थोड़ा शेड आता है, लेकिन कलर देखो आप, बाकी चीज़ों को देखो, काफ़ी अच्छा खासा जो है रिजल्ट देखने को मिलता है। प्रोसेसर दे रखा है वो मीडियाटेक का डायमेंसिटी 900 प्रोसेसर दे रखा है, 5G के साथ में आता है एंड 6 नैनोमीटर का चिपसेट है एंड काफ़ी तगड़ा फ्लैगशिप वाला चिपसेट है।
है।
ये स्पेशल फॉर गेमिंग के प्रोसेसर है एंड यहाँ पर आप PUBG, BGMI, Call of Duty and यहाँ पर आप दिन भर इस स्मार्टफोन को यूज भी करोगे तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं देगा। आप इस स्मार्टफोन में हैवी ग्राफिक्स गेमिंग भी खेलोगे तो कोई भी आपको लैग नहीं देखने को मिलेगा। इसके साथ ही साथ बात करूँ इस स्मार्टफोन के बैटरी के बारे में तो आपको पाँच हज़ार एम एच की बैटरी दे रखा है। इसके साथ साथ आपको 33 वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट देखने को मिलता है। तो 33 वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट से बहुत ही तेज़ी से स्मार्टफोन को चार्ज कर पाओगे। इसके साथ साथ U S B type C का सपोर्ट देखें, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट दे रखा है, थ्री पॉइंट फाइव एम का जैक भी दे रखा है। इसके साथ ही साथ बढ़िया से बढ़िया क्वालिटी वाला U F S three point one का स्टोरेज भी दे रखा है। तो रीड एंड राइट की स्पीड काफ़ी ज़्यादा फास्ट है। एंड गाइस इस स्मार्टफोन का जो प्राइस है वो उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे के प्राइस पर ये स्मार्टफोन आप फ्लिपकार्ट से बाई कर सकते हो। गाइस काफ़ी अच्छा स्मार्टफोन है। अभी हम बात करते हैं नेक्स्ट स्मार्टफोन के बारे में।
नेक्स्ट
स्मार्टफोन है Moto G seventy one five G, बिल्कुल न्यू एंड लेटेस्ट स्मार्टफोन है 2022 का। एंड गाइस इस स्मार्टफोन की क्वालिटी है काफ़ी अच्छा खासा डिस्प्ले दे रखा है जो कि एमोलेड डिस्प्ले है। तो गाइस सबसे पहले बात करें इस स्मार्टफोन की बिल्ड क्वालिटी के बारे में तो प्लास्टिक फ्रेम का बिल्ड क्वालिटी दे रखा है। एंड डिस्प्ले की बात करें तो 6.4 इंच का सुपर एमोलेड डिस्प्ले दे रखा है, काफ़ी अच्छा डिस्प्ले है। एंड बात करें इस स्मार्टफोन के कैमरे के बारे में तो बैक में आपको तीन कैमरा दे रखा है, ट्रिपल कैमरा का सपोर्ट है, 50 का मेन कैमरा, आठ अल्ट्रा वाइड, दो मेगापिक्सल का micro camera and full H D में आप वीडियो रिकॉर्ड कर पाओगे thirty and sixty F P S तक। काफ़ी अच्छी खासी इसके पिक्चर क्वालिटी है एंड नेचुरल कलर है। एंड गाइज इस स्मार्टफोन में आपको सोलह मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दे रखा है, आप फुल एच डी में वीडियो रिकॉर्ड कर पाओगे थर्टी एफ पी एस तक। फ्रंट कैमरे से अच्छा खासा सेल्फी आता है, नाइट मोड में अच्छा खासा पिक्चर का कलर है। एंड गाइज इस स्मार्टफोन की बात करें प्रोसेसर को लेकर तो यहाँ पर इसमें मिलता है आपको क्वालकॉम स्नैपड्रैगन का छः सौ पंचानवे का फाइव जी प्रोसेसर जो कि सिक्स नैनोमीटर के चिपसेट पर आता है। गेमिंग चिपसेट है, पबजी बीजीएमआई हैवी आप फ्रेम पर आप इजीली रन कर पाओगे। इसके साथ ही साथ इसमें तेरह बैंड का फाइव जी नेटवर्क दे रखा है। इन केस आपको इंडिया में आपको जब भी फाइव जी नेटवर्क आता है तो आप सिक्योर हो जाते हैं। और यहाँ पर आपको जो है काफ़ी अच्छा खासा प्रोसेसर के साथ साथ एक अच्छी बैटरी दे रखी है। जी हाँ दोस्तों, इस स्मार्टफोन में आपको पाँच हज़ार एम एच की बैटरी दे रखा है, फास्ट चार्जिंग सपोर्ट देखने को मिलता है एंड एक घंटे में ये स्मार्टफोन फुल चार्ज हो जाता है। तो काफ़ी अच्छा स्मार्टफोन है। अगर अदर फीचर में आपको U S B type C का सपोर्ट दे रखा है, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट देखने को मिलता है एंड गाइज ब्लूटूथ 5.0 देखने को मिलता है एंड थ्री पॉइंट फाइव एम का जैक भी दे रखा है। तो ओवरऑल कहूँगा अच्छा पैकेज है, इस स्मार्टफोन को आप परचेज कर सकते हैं फ्लिपकार्ट से। गाइस ये स्मार्टफोन अट्ठारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे के प्राइस पर ये स्मार्टफोन फ्लिपकार्ट से आप परचेज कर सकते हो। एंड गाइस बात करते हैं अभी नेक्स्ट स्मार्टफोन के बारे में। एंड गाइस नेक्स्ट स्मार्टफोन है वीवो का iQOO Z five, one of the best and all rounder smartphone है। गाइस इस स्मार्टफोन को आप परचेज कर सकते हो अमेज़न से। गाइस इस स्मार्टफोन की क्वालिटी है, कैमरा भी बहुत ज़्यादा अच्छा है एंड गेमिंग चिपसेट दे रखा है। इस प्राइस पॉइंट है बहुत ही ज़्यादा खास है। तो गाइस सबसे पहले बात करते हैं इस फोन के सबसे पहले बिल्ड क्वालिटी के बारे में। तो प्लास्टिक फ्रेम का जो है बिल्ड क्वालिटी दे रखा है। एंड गाइस बात करें इस स्मार्टफोन के डिस्प्ले के बारे में तो सिक्स पॉइंट सिक्स वन इंच का डिस्प्ले दे रखा है, I P S का एल सी डी दे रखा है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट के साथ में साथ में एच डी आर टेन का सपोर्ट मिलता है एंड पांडा ग्लास भी देखने को मिलता है। तो यहाँ पर डिस्प्ले बहुत ही ज़्यादा अच्छा खासा दे रखा है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश है। आप गेमिंग भी करते हो तो आपको बहुत ज़्यादा अच्छा खासा रिजल्ट देखने को मिलता है। इसके साथ ही साथ इसमें जो कैमरा लगा है ना वो बैक पर में तीन कैमरा दे रखा है, ट्रिपल कैमरा का सपोर्ट है, सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का मेन कैमरा, आठ मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंड दो मेगापिक्सल का माइक्रो कैमरा। आप फोर के वीडियो रिकॉर्ड कर पाओगे thirty and sixty F P S है इजिली। एंड कलर भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा खासा है एंड स्टेबलाइजर भी अच्छा खासा दे रखा है। तो यहाँ पर जितने भी कैमरा है वो one of the best picture की क्वालिटी देता है। इसके साथ ही साथ सोलह मेगापिक्सल का आपको सेल्फी कैमरा मिलता है जो कि आप फुल एच डी पे वीडियो रिकॉर्ड कर पाओगे। अगर हम बात करें इस स्मार्टफोन के प्रोसेसर के बारे में तो इसमें क्वालकॉम स्नैपड्रैगन का सात सौ अठहत्तर जी का फाइव जी प्रोसेसर मिलता है जो कि एक फ्लैगशिप किलर स्मार्टफोन में आपको मिलता है ये प्रोसेसर। एंड ये इस प्रोसेसर जो है सिक्स नैनोमीटर के चिपसेट पर आता है। एंड स्पेशल इस स्मार्टफोन में आप गेमिंग चाहे जैसा खेल लीजिए, आपको एक भी लैग नहीं देखने को मिलेगा। आप हैवी से हैवी ग्राफिक्स गेमिंग को प्ले कर लोगे तो भी आपको दिक्कत नहीं देगा ये स्मार्टफोन। गाइज इस स्मार्टफोन की अगर हम बात करें तो बैटरी के बारे में बात करें तो पाँच हज़ार एम एच की बैटरी मिलता है। इसके साथ साथ आपको चौवालीस वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट दे रखा है। तो ये स्मार्टफोन करीब जो है एक घंटा दस मिनट में ये स्मार्टफोन फुल चार्ज हो जाता है। एंड गाइस रियली बात बताऊँ, इस स्मार्टफोन का बैटरी ना वो बहुत ही ज़्यादा खास चलता है एंड फोन बहुत ही अच्छे तरीके से ऑप्टिमाइज किया गया है। इसके साथ ही साथ यूएसबी टाइप सी का सपोर्ट देखने को मिलता है, साइड माउंट और फिंगरप्रिंट मिल जाता है। एंड गाइस सबसे बड़ी बात है इसमें थ्री पॉइंट फाइव एम का जैक भी मिलता है, तो थ्री पॉइंट वन का यूएफएस स्टोरेज दे रखा है, तो काफी ज्यादा अच्छा क्वालिटी है इस स्मार्टफोन का। एंड इस प्राइस पर यहाँ पर आपको फाइव जी प्रोसेसर मिलता है तो वो काफी ज्यादा दमदार है एंड काफी ज्यादा ओवरऑल कहूँगा कंप्लीट पैकेज है, हीटिंग भी नहीं है, स्टेबलाइजर भी आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छा दे रखा है। एंड ये गाइस जो स्मार्टफोन दो हज़ार इक्कीस में ही लॉन्च हुआ है एंड में, और काफी अच्छा खासा परफॉर्मेंस भी है। एंड गाइज इस स्मार्टफोन को आप परचेस कर सकते हो। एंड गाइज अगर आप क्रेडिट कार्ड से इसको बाई करोगे तो आपको उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे से भी अंदर इस स्मार्टफोन का प्राइस आपको देखने को मिलेगा। सो गाइज आपको बताओ इसमें से आपको कौन सा smartphone one of the best लगा। एंड गाइज मुझे इस परचेस करना होगा तो मैं सबसे पहले परचेस करूंगा iQOO Z five and Realme nine pro one of the best है। एंड गाइज सबसे बड़ी बात है इन सभी स्मार्टफोन का लुक भी बहुत ज़्यादा अच्छा खासा दे रखा है एंड फाइव जी भी है। तो आप बताओ कि आप कौन सा स्मार्टफोन खरीदने वाले हो और इस वीडियो को एक लाइक करके आप मुझे मोटिवेट कर दो एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दो। सो गाइस अभी हम मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।